हेलो दोस्तों नमस्कार मैं भारत कुमार आज आपके लिए एक बहुत ही रोचक टोपिक लेके आया हूं रिजनिंग का यह जो रिजनिंग है यह भी आपके कंपडिशन में जो जनरल कंपडिशन होता है हर जगे आती है और डाइस यानि पासा इसका भी कोस्चन आपके पेप में इस कोस्चन को कर पाएंगे जो डाइस है यानि पासा है इसके मुक्रूप से 4-5 प्रकार होते हैं कोस्चन आने के डाइस तो एक ही प्रकार का होता है जिससे आप लोडों खेलते हैं वो डाइस होता है जब आपका डाइस का कोस्चन आता है तो आपको डाइस इस तरह ब इस त्रह आपने देखें दो हमें दिये गई है इन में आपको कुXus नमबर दिए घे जब आपको दो राइस दिए गए हों उसमें जो सबसे ज़यादा गुंऌन कोश्चन आता है आपको नमबर कोमण मिलें ही इसमें देखो टू और तो और फोर दोनों कोमन हैं जब हमें दो नंबर कोमन दिये हों सेम दिये हों तो जो तीसरा नंबर बचता है आप उसको यहां लिखेंगे इधर से यह यह आप से क्यों लेकी कोश्चन पूछागा बताइए वन के पीछे या एक के पिछली साइड में या विपरी तीस्तिती म यह उपर कौन से संक्या हुई यह सबसे ज़्यादा कोश्चन आपको पर में मिलता है तो यह तो इसका प्रथम परकार हुआ आप अगर एक पार केवल देखने से आल कर सकेंगे इसमें आपको ज़्यादा केल्कुलेशन की जरूरत नहीं पड़ेगी अब दैस का दूसरा प नमबर आपको डोड़ा इस दिया है और उनमें नमबर आपको दिये गई है इस तरह है जानी एक नमबर कॉमन है और वो अपनी सेम सीटी पर है देखु है त्री यहाँ भी है और यहाँ और इसकी position वो की वोई है जब position change ना हो तो दो की जगे क्या आया 4 एक की जगे क्या आया 5 यानि दो के पीछे 4 और 5 के पीछे इसे तो 3 के पीछे यानि 3 की विप्रीज इस्थिती में क्या बचा dice में 6 नंबर होते हैं 1,2,3,4,5,6 तो 1,2,3,4,5 आगा बचा क्या 6 जब आपको इस प्रकार का dice दिया हो कि जहां एक इस्थिती common हो और वो अपनी इस्थिती भी ना बदल रही हो तो जिस इस्थिती पर दूसरा नंबर आया उसको हम यहां लिखेंगे और वो आंस्वर होगा अब इसका तीसरा टाइप तो कि इस्थिती वही है हमें केवल एक common मिलागा लेकिन वह अपना स्थाम बगल चुका होगा यह देखी common यहां भी 3 है यहां भी 3 है लेकिन उसकी पोजिशन उसकी इस्थिती यहां ना होकर यहां है तो गबराने की जुरूत नहीं है वो ही आप करेंगे केवल यह 3 3 आपने लिखा और लिखने के बाद आप देखें clockwise क्या आया शिक्स क्या यह कि यहां भी 3 के बाद क्लोग इस तरह चलते हुए तीन के बाद क्या आया चार चार के बाद क्या आया एक यानि 4, 6, 5, 1 बचा क्या? 3 के पीछे 2 इसमें आपकी कुछ भी question पूछे है कि बताईए 6 के पीछे क्या 4 4 के पीछे क्या 6 5 के पीछे क्या 1 1 के पीछे क्या 5 3 की back side में क्या 2 ये आपकी तीसरी स्थिती इस पांचे की हुई और ये तीनों मैं मानता हूँ कि आप केवल question को देखने बर से हल कर पाएंगे और आपकी समन में भी आया होगा इसके बाद आपकी जो चोथी स्थिती है उसमें आपको dice ना दिया जाए यानि पांचा इस तरह ना देके आपको ये 6 box होगे इन 6 box में right और left की स्थिती बदल भी सकती है ये इस तरह भी हो सकती है ये यहां की बजाए यहां भी हो सकती है और ये इधर की बजाए यहां भी हो सकती है यानि जो right left है उपर नीचे कहीं भी आपके आ सकते हैं अब इसका जो rule है इसका जो नियम है आपको हमेशा ध्यान रखना है right और left हमेशा आगे पीछे होंगे या भी परी तिस्टियों में होंगे इसके अलावा box number one two three four ये जो box आपके चार बने इनमें आपके even number के पीछे even number और old number के पीछे old number box होंगे number नी box यानी इस box में मालिया आपकी संक्याई four यहां है six यहां है three one two five तो आप देखो पहला box तीसरा box पहला box में कितना है पहले box में number आया four और तीसरे box में number आया three यानी ये दोनों स्थिति आपस में आगे पीछे होंगी इसके अलावा box number two माया six और four माया one ये दोनों स्थिति भी आपस में आगे पीछे होंगी और right और left यानी two or five आपके तीनों answer है इसके अलावा आपका question पूछे नहीं सकता है, इन्हीं में से, किसी एक को पूछेगा, बताईए 6 के back side में क्या है 1, 2 की back side में क्या है 5, यह 5 के back में क्या है 2, यह आपका open dice हो, इसके अलावा एक question आजाता है, जब आपको dice ही ना दे और आपसे पूछ ले किसके पीछे क्या, तब आप क्या करोगे, जब आपको dice ही नहीं दिया, आपको dice दिखाई नहीं दे रहा, तब बताऊगे कैसे, उसमें आपसे पूछागा, मानक पांसा, मानक यानिकि standard dice, मानक पांसा, या standard dice, यह जो आप लुगडों खेलते हो, लुगडों में जिस dice का परियोग करते हो, वो standard dice होता है, standard dice, कोई भी dice, standard dice जब होगा, यानि मानक पांसा, जब होगा, जब उसकी विपरीत इस्थितियों का जोड़, यह ध्यान रखने की बात है, विपरीत, इस्थितियों का जोड़, साथ हो, यानि, साथ, 5 प्लस 2, 7, 4, प्लस 3, 7, यानि ये combination हमारा, standard dice में होगा, यानि 6 की back side में 1, 5 की back side में 2, 4 की back side में 3, यह हमें दिया हुआ होगा, या दिया हुआ होता है, हमें बता दिया, मानक पांसा है, बताए ये 5 की विपरीतिसिति में, कौन सा अंक आएगा, तो हम क्या बता देंगे, 2, क्यों, क्य कि ये एक निश्चित fact है, ये प्रूव है, कि dice जो होता है, standardized होता है, उसकी विपरीतिसितियों का जोड़, वो 7 आता है, तो 6 के साथ 1, 5 के साथ 2, 4 के साथ 3, अब इसके अलावा, आपको dice देने के बाद भी मानक पांसे का question पूछ लिया जाता है, आज कर मानक पांसे का question से ज्यादा परचलन में है, आपको 4 dice वो देगा, यानि 4 पांसे बना के देदेगा, और उसमें पूछ लगा कौन सा मानक पांसा हो सकता है, या कौन सा पांसा मानक पांसा नहीं हो सकता, अब आपको ध्यान लखना है, पहले बात कि जब विपरीतिस्टियों का जोड़ साथ होगा, तो वो मनक पांसा होगा, लेकिन अगर वही साथ वाली इस्थितियों का जोड़, वहां कहा था विपरीतिस्थितियों का योग, विपरीतिस्थितृति का जोड़, जब विप्रीत इस्थिती का जोड का योग साथ है तो वो मनत्पासा है लेकिन जब विप्रीत की बजाए साथ वाली यानि ये जब साथ वाली इस्थितियों का योग साथ हो जाए तो वो कभी भी मानक नहीं होगा यानि मानक होने की कंडिशन क्या है विप्रीत इस्थितियों का जोड साथ हो और मानक ना होने की कंडिशन है साथ वाली इस्थितियों का जोड साथ हो तो आपको एडाइस दिएगे कि आपके चार डाइस देजिए और आपसे पूछा गया कि बताओ निम्न में से कौन सा डाइस या कौन सा पांसा मानक पांसा हो सकता है तो मानक होने के लिए क्या है साथ वाली स्थितियों का जोड साथ ना हो वो मानक हो सकता है तो हमने जोड़ा छे और पांच ग्यारा छे और एक साफ जब भी साथ वालों का जोड साथ आ जाए वो कभी मानक नहीं होगा फॉर थ्री सेवन नहीं होगा फाइफ फॉर नाइन फाइफ वन सिक्स फॉर वन फाइफ यानि इसमें साथ वालों का जोड साथ नहीं है तो यह मानक हो सकता है हो सकता है अब इसे चेक करें 527 यह नहीं हो सकता यानि हमें पता चला 3-5 से यह मानक नहीं हो सकते केवल यह हो सकता है हो सकता है इसलिए क्योंकि हमें इनकी विपरीत स्टिडियों का एक्जिक्ट नहीं पता है हम केवल अनुमान लगा रहे हैं हमें 6 के 6 स्थितियों का पता हो और उन सब का जोड साथ आता हो तो मानक होगा विपरीत का लेकिन साथ वालों का जोड जब पांसा साथ आजाए जो इन तिनों में आया है तो वह कभी भी मानट पांसा नहीं हो सकता यह आपका जो सब्सक्रूल है कंप्लीट हुआ और मुझे नहीं लगता कि यह क्लास करने के बाद आपको दैस के कोश्चन करने में कोई भी दिक्कत आती है तो आप message करें numbers में है whatsapp number है question send करें आपको उसका हल उपलब्द कराया जाएगा ये इसी आसा के साथ मैं आज के class पार्षे के जो class है उसमाप्त करता हूँ अगर आपको class अच्छी लगे तो आप like करें subscribe करें धन्यवाद